आज हम थियातिरा की कलीसिया को देखते हैं, जो एक बहुत ही वाणिज्यिक शहर, व्यापार केंद्र है। उनके पास वहाँ सभी तरह के व्यापार मंडली थे। मैं अध्याय दो के वचन 24 से वचन 29 पढ़ना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि इन सत्रों को शुरू से करने से पहले आप इसे पढ़ लेंगे। आइए हम इसे देखें। यह वही है जो प्रभु कहता है, अब मैं तुमसे कहता हूँ और थियातिरा के बाकी हिस्सों में जितने इस सिद्धांत में नहीं हैं जो शैतान की गहराई को नहीं जानते हैं, जैसा कि वे कहते हैं, मैं तुम्हारे ऊपर कोई बोझ नहीं डालूँगा, लेकिन जब तक तुम मेरे पास आओगे तब तक उपवास रखो। और वह जो अंत तक मेरे कामों पर काबू रखता है और उन्हें रखता है, मैं उसे राष्ट्रों पर अधिकार दूँगा। वह उन्हें लोहे की एक छड़ के साथ शासन करेगा और वे कुम्हार के जहाजों की तरह टुकड़े टुकड़े हो जाएँगे। मुझे अपने पिता से भी मिला है कि मैं उन्हें सुबह का तारा दूँगा, और जिनके पास कान हैं वे सुने कि पवित्र आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है। जैसा कि मैंने कहा कि थियातिरा कलीसिया एक ऐसा कलीसिया था जो एक महान वाणिज्य केंद्र के बीच में था। आपको शायद याद होगा कि जब पौलुस फिलिप्पी में कलीसिया को स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे तो इसके लिए प्राथमिक सहायक लीडिया था, जो थियातिरा से बैगनी का विक्रेता था। इसलिए बहुत सारे व्यापारी लोग थे। थियातिरा के कलीसिया में इसके बारे एक अच्छी बात थी। वह यह था कि पिछले अनुभवों या यात्रा में जो जॉन के पास हो सकता था, वह कलीसिया अब आगे बढ़ चुका था। लोग संभवतः आध्यात्मिक रूप से बढ़ रहे थे और उन मुद्दों से निपट रहे थे जो उनके आसपास थे। थियातिरा के कलीसिया में एक व्यक्ति से कई दबाव थे जिन्हें इजबेल कहा जाता है। पाठ में महिलाओं को इजबेल के रूप में संदर्भित किया जाता है, जो यह दर्शाता है कि वहां क्या चल रहा था। पुराने नियम में इजाबेल राजा अहाब की पत्नी थी, जो परमेश्वर के लोगों के खिलाफ बहुत हिंसक और शत्रुतापूर्ण थी। तो यह एक तथाकथित इजबेल है। उसके उपदेशकों से लोग भटक रहे थे। आप सवाल पूछ सकते हैं कि इन जगहों पर क्या हो रहा था। ऐसा क्यों है कि वे हमेशा झूठे सिद्धांत, दोष और विभिन्न अपरिपक्व प्रथाओं में शामिल हो रहे थे? आपको यह याद रखना होगा कि उनके पास हमारे जैसे बाइबल नहीं थे। यहाँ तक कि अगर वहाँ के पादरी थे तो भी वे ज़्यादातर समय प्रेरितों या उनके दूतों की शिक्षाओं के लिए निर्भर थे, जिन्हें वहाँ भेजा गया था। बीच में अन्य उपदेशक भी आते थे। ये लोग जिनके पास जाने के लिए कोई संत नहीं था, उन्हें आसानी से गुमराह किया जा सकता था, इसलिए वे इतने भाग्यशाली नहीं थे जितने हम आज हैं। जहाँ हमारे पास बाइबल है, परमेश्वर का शब्द है, इन सभी शिक्षाओं, अनुभवों को दर्ज किया जाता है। हम शास्त्रों को देख सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं और विभिन्न झूठे सिद्धांतों में खुद को फंसने से रोकने के लिए कदम उठा सकते हैं। वैसे जिसको जितना दिया जाता है उस व्यक्ति से बहुत कुछ लेना आवश्यक है। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि हम वास्तव में बहुत कुछ के लिए जिम्मेदार हैं। जब हम एक दिन प्रभु के सामने खड़े होंगे तो हम जवाबदेह ठहराए जाएँगे। तो ये उपदेश क्या थे? हमने इसे पहले इजबेल सिद्धांतों से निपटा है, लेकिन आइए हम इनके कुछ अन्य पहलुओं पर ध्यान दें जो शायद थ्यातिरा में प्रचलित थे। यह आज हमारे जीवन के लिए बहुत अनुप्रयोग हो सकता है। इजबेल सिद्धांतों या शिक्षाओं आध्यात्मिक व्यभिचार के विभिन्न रूप हो सकते हैं। एक होगा विश्वासों को अधर्मी प्रथाओं, बुतप्रस्त प्रथाओं के साथ समकालिक रूप से मिलाने की कोशिश करना, ईसाई धर्म की प्रथाओं पर हमला करते हुए मूर्ति पूजा। इजबेलवाद का दूसरा बहुत ही भयावह प्रकार होगा लोगों द्वारा ईसाई धर्म के शिक्षाओं और अवधारणाओं को विदेशी सिद्धांतों के साथ मिलाने की कोशिश करना, जो बाइबल वास्तव में कहे जाने के साथ असंगत है। आपके पास उस तरह की वैचारिक समरूपता है जहां लोग बहुत खतरनाक तरीके से दूसरों के लिए ईसाई धर्म के संदेश को आकर्षक बनाने की कोशिश करते हैं। यह बहुत ही शैतानी तरीके से अन्य शिक्षाओं के साथ ईसाई धर्म के सिद्धांतों को मिलाते हैं और इसे और अधिक आकर्षक बनाने के लिए या संकेत देने के लिए कि ये परमेश्वर की गहरी बातें हैं। शायद इसलिए लेखक यहाँ अभिलेख करता है कि ईश्वर उन्हें शैतान की गहरी बातें कहता है, क्योंकि पहली सदी में ज्ञान शास्त्रीय शिक्षाओं में जो विचार प्रचारित किया गया था वह यह था कि उनके पास गूढ़ ज्ञान था जो सामान्य ईसाइयों के लिए उपलब्ध नहीं था। इसलिए एक व्यक्ति को परमेश्वर की इस गहरी जानकारी का अनुभव करने के लिए उनका अनुसरण करना चाहिए और उन पंथों में आरंभ में करना चाहिए जो वास्तव में शैतान की गहरी बातें थी। यह इस तरह का इजबेलवाद है जो आज दुनिया के कई हिस्सों में प्रचलित है। इसने कलीसियाओं में घुसपैठ की है।
गूढ़ विद्या सोशल मीडिया पर शीर्षक पर क्लिक करने पर मजबूर करने के साथ डाली गई गहरी बातें लोगों को भटका सकती है। तीसरे प्रकार की इजबेलवाद जो हो सकता है काफ़ी प्रासंगिक है, यहाँ तक कि हमारे आधुनिक दुनिया के लिए भी, क्योंकि बहुत सारे सहकारी समितियों संघ थे जहाँ लोगों को व्यापार करने के लिए सदस्य होने के लिए भाग लेना पड़ता था। व्यापार करने में सक्षम होने और अभ्यास करने के लिए लाइसेंस प्राप्त करने के लिए उन्हें देवताओं के बीच समझौता करने के लिए उनका हिस्सा बनने की प्रवृत्ति कभी-कभी होती थी। इसलिए उनके पास कलीसिया के ऐसे लोग हो सकते थे जिन्होंने भले ही प्रभु यीशु मसीह को जानने का दावा किया हो, अपने निजी उद्धारकर्ता के रूप में वे क्रम में समझौता कर रहे थे, वो समृद्ध हो सकते थे। और हम जानते हैं कि यह उन सभी के लिए एक चुनौती है जो मसीह के चेले हैं। परमेश्वर ने यह वादा नहीं किया कि उसके पीछे चलने वाले सभी लोग समृद्ध होंगे, और वो चाहते हैं कि हम कड़ी मेहनत करके जो सीजर का है उसे सीजर को दें और जो परमेश्वर का है उसे परमेश्वर को दें। हम उन चीज़ों को जो परमेश्वर का है उसे लेकर सीजर को नहीं दे सकते हैं। यहाँ यीशु ने खुद को आग की आँखों और पीतल के पैरों के रूप में घोषित किया, क्योंकि वह चाहते हैं कि थियातिरा के लोग और हम सभी यह जाने कि उसकी आँखें गुप्त स्थानों पर हैं, यहाँ तक कि बाजार में भी प्रवेश करती है। यदि आप मसीह के शिष्य हैं और आपको बाइबल की शिक्षाओं और सिद्धांतों के विरोधी होने का अभ्यास होने का प्रलोभन है, तो वास्तव में आप एक मूर्ति पूजक हैं। यह बिना कारण का नहीं है कि यीशु ने कहा कि हम उनके अनुयायियों के रूप में जो प्राथमिक तनाव होगा वह या तो ईश्वर की उपासना करना होगा या मैमून का प्रलोभन है। मुझे लगता है कि यह कारक आज सात पर्वतीय जनादेश जैसे शिक्षाओं के द्वारा संयोजित है, जो ईसाई लोगों को यह विचार देता है कि वे व्यापार जगत सहित उन सभी पहाड़ों पर शीर्ष पर हैं। यह जजबेल सिद्धांतों की एक सूक्ष्म घुसपैठ है, क्योंकि बाइबल में ऐसा कोई शिक्षण नहीं है। परमेश्वर ने हमें समाज में हर क्षेत्र में शीर्ष पर रहने की आज्ञा नहीं दी है। उसने हमें कृत्य दिया है कि हम उसके लिए गवाह बने, चाहे हम कहीं भी हों। भले ही इसका मतलब है कि पैसा खोना, व्यवसाय खोना, नौकरी खोना या हमारे पास सब कुछ खोना। हमें ऐसा करना होगा यदि हम मसीह के वफादार अनुयायी हैं। यीशु ने लोगों को अपने पास बुलाया, उनसे कहा कि वे प्रतिदिन अपना क्रूस उठाएँ और उनका अनुसरण करें। उनसे और कुछ वादा नहीं किया।
जो कुछ भी उसके ऊपर आता है वह हमारे निम्नलिखित मसीह और एक अनपेक्षित परिणाम है। हमें सबसे बड़ा उपहार मिला है, मोक्ष का उपहार। हमें इसके लिए आभारी होना चाहिए, लेकिन ये सूक्ष्म घुसपैठ हमारे जीवन में हो सकती है। हमारे पास मार्गदर्शन करने के लिए परमेश्वर का वचन है। हम थियातिरा के विश्वासियों की तरह नहीं हैं जो इन चीज़ों से बेफिक्र थे, यानी परमेश्वर का शब्द और बाइबल का व्यवस्थित शिक्षण। परमेश्वर उनसे उपवास रखने और हार न मानने को कहते हैं। विचार यह है कि इसे जब्त करें या आपके पास जो कुछ भी है उसे गिरफ्तार करें। जब किसी को गिरफ्तार किया जाता है तो उन्हें हथकड़ी लगा दी जाती है, उनके पास कोई बच नहीं सकता। उसी तरह से जब हम मसीह में आए हैं और हमारे जीवन में सत्य का निक्षेप हो गया है, हमें उसे गिरफ्तार करना होगा, उपवास रखना होगा, उसे जब्त करना होगा, उस पर कब्जा करना होगा और उसे जाने नहीं देना होगा। हमें पैसे, समृद्धि या सफलता के खातिर समझौता करने की आज्ञा नहीं दी गई है, क्योंकि यह मूर्ति पूजा का एक रूप होगा और परमेश्वर यह सब देखता है। प्रभु ने हमें ऐसा करने की आज्ञा दी है। हम इस सूक्ष्म प्रलोभन से उबरने और उसके प्रति सच्चे होने के लिए हैं। फिर वह वादा करता है, जो विजयी है वह उच्च पर राज्य करेगा। यह इस दुनिया में शीर्ष होने की बात नहीं है। यीशु ने हमसे वादा किया है कि हम उसके साथ हमेशा के लिए राज्य करेंगे। मैं उसके साथ रहूंगा, उज्जवल और सुबह का सितारा। यह इस तथ्य का संदर्भ है कि सबसे चमकीला ग्रह सुबह का तारा है, जो सूर्योदय से ठीक पहले पूर्वी आकाश पर आता है। प्रभु को प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 में सुबह के सितारे के रूप में संदर्भित किया जाता है। उसके अधिकार और शासन के संदर्भ हैं। संख्या अध्याय 24 और भजन अध्याय 2 में लिखा है। जब हम इसे पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि वह लोहे की छड़ के साथ शासन करेगा। परमेश्वर वादा करता है कि जो लोग इसके प्रति वफादार और सच्चे हैं वे सभी अनंत काल के लिए उसके साथ साझेदारी करेंगे। यह अद्भुत वादा है जो परमेश्वर ने हम में से हर एक को दिया है। इसलिए हम उस वादे के लिए परमेश्वर की स्तुति करते हैं और हम वचन के आधार पर जो परमेश्वर ने हमें दिया है, हमें उपवास रखना है। पिता, हम आपके शब्द के लिए एक बार फिर धन्यवाद देते हैं। आपके द्वारा अपने वचन में दिए गए प्रकाशित वाक्य के लिए धन्यवाद।
आपने जो आदेश दिए हैं वे इतने स्पष्ट रूप से दिए गए हैं कि हम अपने जीवन में आपके द्वारा जमा की गई चीज़ों के लिए उपवास करना चाहिए। हम सभी के लिए प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि जो इस समय कमज़ोर है और जो बाजार में भी समझौता करने के लिए समझौता कर रहे हैं या प्रलोभन दे रहे हैं, हम प्रार्थना करते हैं कि उनकी आँखें खुल जाएँ। हम प्रार्थना करते हैं कि वे जो कुछ भी हासिल करते हैं या खोते हैं, उनकी परवाह किए बिना तेजी से खड़े होंगे, क्योंकि उन्होंने हमारे प्रभु यीशु मसीह के माध्यम से सभी का सबसे बड़ा उपहार प्राप्त किया है, जो आपका उद्धार है। इसलिए हमें बहुत अंत तक आपके लिए सच्चा और वफादार बनने में मदद करें और उपवास रखें। यीशु के नाम पे आमीन। परमेश्वर आपको आशीर्वाद दे, आपके साथ रहें और आपको उपवास रखने में मदद करें और हर कदम पर उसके साथ चलें। धन्यवाद।